नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे जैसे से सीजीयल परिक्षा का एक पेपर टू का एक बहुत ही महतपूर नभी सह है नाकपूरी उसके सिलेवस के बारे में साथ ही साथ हम देखेंगे कि इसमें अधिक से अधिक कम केसे प्राप किया जा सकता है और हमें किस-किस टॉपिक पर ज्यादा फोकस करना है तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों नाकपूरी का जो सिलेवस है वो तीन खंडों में बाटा गिया है तो पहला है खंड का खंड का में क्या है इसमें ब्याकरन का पॉर्शन रखा गया है ब्याकरन के अंतरगत जितने भी चीज आते हैं संग्या, सरवनाम, विशेशन, किरिया, विशेशन, समास, संधी, परियावाची सब, उल्टेश, उल्टा सब ये सारे चीज ब्याकरन के अंतरगत हमें पढ़ इस question पूछे जा सकते हैं इसलिए ब्याकरन का जो portion है खंड का ये बहुत ही important है और इसमें खास रूप से विशेश ध्यान देने की जोज़त है ये आपको ज्यादा score करने में मदद करेगा और एक तरह से जिन्होंने हिंदी ब्याकरन थोड़ा बहुत पढ़ा होगा उनके लि दोस्तों ब्याकरन की त्यारी के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले ब्याकरन का जो जितने भी पुस्तक है उसमें से कोई एक पुस्तक को ध्यान से पढ़ें और ब्याकरन से संबंदित जो MCQ ये वस्तुनिस्ट प्रस्ण है उनका practice करें उससे ज्यादा से ज्यादा अ प्य़च अगयरे से question पूछे जाएंगे तो पद शाहित के अंतरगत नाकपूरी भासा के लोग गित ये जो पहला point है ये काफि Suzanne नाकपुरी भासा के लोग घित के अंतरगत जितने भी लोग घित आते हैं जैसे समसकार जीट विवा गीत परप्ते भार की जितने भी परकार की गीठ हैं इंको maioria अदर में परतव करना हैं जैसे कोई एक्जाम्पल देगा कि ये गित कौन सा परकार का है तो आपको उसको ख्याल में रखते हुए उस तरह से स्टडी करना है जैसे कोई विवाह गीत रहेगा कोई संसकार गीत रहेगा कोई परपतेवार का गीत रहेगा तो उस तरह से इसको पढ़ना है उसके बाद से ेसरे गीत और कव Darling सिर्ष्ट गित यानी कि जोब रिखा को द्वारा जो कविता कि रचना की गई ले और पर कौन कौन जी कविता पढ़ना है यह syllabus में आपके detail में दिया हुआ है जो JSC की website है वहाँ पर तो 10 कभी ताय पढ़ना है उसके पाद गीत भी 10 पढ़ना है तो खंड खा भी important है लेकिन इसे उतना ज्यादा question नहीं पूछे जाते हैं फिर भी इसका जो नाकपूरी भासा के लोग गीत का जो type से उसको पढ़ना सबी चीजों को है लेकिन हम preference की द्रिश्टिकों से दिखा रहे हैं फर्स्ट preference में आपको द्याकरन में focus करना है उसके बाद second में आपको focus करना है खंड गम खंड गम में क्या है फर्द साहित दोस्तों ये सब आपका scoring में मदद करेगा खंड गम और खंड गम में क् लग कठा है उसको डाउनलोड करके देखने की कौन कौन की लोग कठा है पढ़ना है। उसके बाद है शीस्त कथाें। जो आधूनिक, जो रचनाकार हैं, जो लेखक हैं उनके दोबारा जो रचीत कहानया है, वो फार उसके बाद नाटक, एक नाटक पढ़ना है, वो कौन सा थाकूर विश्वनात साही के बारे में, जो basic जानकारी है वो तो सामाइन नग्यान में भी मिल जाएगी तो इसमें ठाकूर विश्वनात साही के बारे में इसका जो सामाइन नग्यान है इनका जैसे जान कहां हुआ था, कब हुआ था, इन्होंने क्या किया था उनके बारे थोड़ा समाइन ग्यान भी पढ़ लें और साथ ही साथ क्या करें ये जो नाटक लिखा गया है थाकुर विश्वनात साही बीपी के स्री के दवारा इसको भी डिटेल में पढ़ लें उसके बाद है साहित्तिक निबंद ये काफी इंपोर्टेंट है और इस पर ख अन को पानी की तरह प्पी जाना है उसको एक एक सीजियाद रखना है उनका जनम कैब कर वह था वह था कहा हुआ था ये कि विशेष ध्यान देने की जुर्णत है, शाहितिक निबंद में, क्योंकि इसमें कुछ याद करने वाली भी चीज़ें हैं, क्यों समझ के काम नहीं चले, आपको लॉंग टर्म के लिए याद रखना है, जैसे डेट ऑफ बर्थ और जैनमस्थान, उनकी शिक्षा दिक्षा क कैसे हुई थी, यह सारी चीज़ें, और जैसे लोग कथाओं की तैयारी कैसे करनी है, परतेक लोग कथा को अच्छी तरह से दो तीन बार उसको रिडिंग करने, और क्या करें हैं, कि परतेक जो लोग कथा है, उसको अपने सब्दों में उसका सार्ण का एक नोट्स बना ले और वो आपको रिविजन में मदब करेगा, उसी तरह सिष्ट कताव में भी करना है, कि परतेक कहानियों को दो-तिन बार पढ़ना है, और उसका सारांस लिखना है, उसको शोट में उसका संझेपन करना है, उस कहानी का, और जो उनकी मुख्ये पात्र हैं कहानियों के, उसको और उनकी क्या activity रही है उसका चरित्र कैसा है उस कहानी में उसको ध्यान में रखते हुए पढ़ना है तो दोस्तों नाकपुरी भासा में आप कितना तक अंक ला सकते हैं तो कितना तक अंक लाने से आपका selection हो सकता है तो दोस्तों एक सीज याद रखना है कि जो average student है जो generally इसम के विशे हैं उसमें 60 से 70 का score जो होगा ये average category के student भी ये इतना कर सकते हैं 60 से 70 के बीच में यानि कि जो negative marking है उसको minus करने के बाद 60 से 70 के बीच में इसको आसानी से हो सकता है लेकिन 70 से plus करने के लिए और 80 के आसपास जाने के लिए हमें थोड़ा ज्यादा मेहनत करने की जुर्रत पड़ेगी क्योंकि आपको ध्यान में रखना है कि इसमें negative marking भी है और मान लिजे आप 80 questions अहीं भी कर देते हैं और 20 आपका wrong हो जाता है तो आपका मतलब 6-7 number तो अहीं पर minus हो जाता है तो 80 में भी आपका minus 7 हो जाएगा तो 73 ही बचेगा तो इसलिए आपको ध्यान रखना जदी कोई भी question एकदम आपको मतलब बहुत ही ज़्यादा doubtful है तो उसको छोड़ देना है और ज्यादा से ज्यादा question की practice, mcq question की practice ही आपको अच्छा number दिला सकता है इन अथा आप 60 और 70 की score की category में ही रह जाएंगे जो की एक average score होगा और आपको थोड़ा अलग करने के लिए आपको 80 पलस score ही करना होगा तो उम्मिद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा अगले वीडियो में फिर मिलेंगे कोई नेट ओपीत के साथ तब तक आप अपना ख्याल रखिए धरिनवाद